नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिथुन राशि वालों, मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 17 मार्च से राजा जैसी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलने वाला है। अब माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपको अनेकों प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशखबरियां और बड़ी सफलताएं एवं कामयाबी मिलने वाली है। जी हाँ, मिथुन राशि के जातकों, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में कुछ ऐसे बड़े चमत्कार होंगे, कुछ ऐसे बड़ी बातें होंगी, कुछ ऐसे बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे, कुछ ऐसी बड़ी घटनाएँ होंगी जिससे कि अब आपका जीवन ही बदल जाएगा। जी हाँ, तो मिथुन राशि के जातकों, वो बड़ी बड़ी खुशखबरियां कौन सी है, इसलिए आप लोग इस बड़ी खुशखबरियां को जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। साथ ही वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करें, क्योंकि यह वीडियो मिथुन राशि के जातकों आपके लिए बहुत ही खास और महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसा रहेगा माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आने वाले समय में आपके लिए। मिथुन राशि के जातकों, आजकल के इस महंगाई भरे दौर में कौन नहीं चाहता कि उसके पास धन की कमी हो। हर किसी की यही चाहत होती है कि उसके पास सभी इच्छाएं पूरी करने के लिए ढेर सारा धन हो, और जब ढेर सारा धन होगा तो ऐसो आराम की ज़िंदगी भी होगी। यदि बहुत सारा नहीं तो कम से कम इतना धन हो कि वह अपना गुजारा कर सके। आज लोगों की ज़िंदगी में अगर रुपया पैसा नहीं है तो घर में बुरी हालात हो जाती हैं, उन्हें गरीबी का मुंह देखना पड़ता है। अगर आपके पास धन है तो मिथुन राशि को हर क्षेत्र में कामयाबी मिलती है और घर में खुशियाँ छाई रहती है और आपके सारे बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं। धन पाने के लिए कड़ी लोग मेहनत करते हैं। कुछ लोग तो छल कपट के द्वारा धन जल्द से जल्द कमाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अमूमन लोगों की यही शिकायत होती है कि धन उनके पास आता है और जल्द चला भी जाता है। इसलिए कहा जाता है कि धन सदैव ईमानदारी से कमाना चाहिए, क्योंकि वही धन हमारे सही काम आता है। दोस्तों, देवी लक्ष्मी जी को धन की देवी कहा जाता है और कहा जाता है कि इनकी कृपा जिसके ऊपर हो जाती है उसका जीवन खुशियों से भर जाता है। ये बात तो हम सभी जानते हैं मिथुन राशि के जातकों की इस दुनिया में सभी का भाग्य एक बराबर नहीं होता। किसी की अमीरी और गरीबी उसकी मेहनत पर निर्भर करती है। अगर कोई गरीब पैदा हुआ तो वह अपनी मेहनत से अमीर बन सकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अमीर हो या फिर गरीब, उनके अंदर धन कमाने की चाहत बाकियों से अधिक होती है। ऐसे में हमारे ग्रह नक्षत्रों में जब कोई बड़ा परिवर्तन होता है तो उसका असर हमारी राशियों पर सकारात्मक तो कुछ नकारात्मक पड़ता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अब ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग 17 मार्च को बन रहा है, जिसके कारण माता लक्ष्मी जी अब मिथुन राशि वाले जातकों के ऊपर मेहरबान हो रही हैं। जी हाँ दोस्तों, 17 मार्च को होलिका दहन का पावन पर्व मनाया जाएगा और साथ ही इस दिन सर्वार्थ सिद्ध योग, अमृत सिद्ध योग और ध्रुव योग बनेगा। साथ ही इस दिन यानी कि त्रिग्रही राजयोग का निर्माण हो रहा है। दोस्तों, इन तमाम शुभ योगों के बनने से 17 मार्च से मिथुन राशि के जातकों अब राजे से ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा, क्योंकि आपकी सभी मनोकामनाएँ माता लक्ष्मी जी पूरी करने वाली हैं। 17 मार्च से माँ लक्ष्मी जी अब विशेष उपलब्धि प्राप्त कराएँगी मिथुन राशि के जातकों, आपकी सारी मनोकामनाएँ पूरी करेंगे। अब आपके ऊपर विशेष कृपा रहेगी माता लक्ष्मी जी की, जिससे कि अब आपकी किस्मत बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपके घर में माता लक्ष्मी जी के कदम पड़ने वाले हैं, जिससे आपके जीवन में मिथुन राशि को अनेकों प्रकार की खुशियाँ आने वाली है। आपको अनेकों प्रकार के धन लाभ माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से प्राप्त होने वाले हैं। दोस्तों, माता लक्ष्मी कृपा से अब आपके हर कार्यों में उपलब्धि प्राप्त होगी और विशेष कामयाबी प्राप्त होगी। बिज़नेस, व्यापार, कारोबार का विस्तार कर पाएँगे, अच्छा खासा मुनाफा कमा पाएँगे। माता लक्ष्मी कृपा से मिथुन राशि को अब राजाओं जैसे सुख सुविधाएँ प्राप्त करेंगे। गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, ज़मीन प्रॉपर्टी खरीदारी करेंगे, ज़मीन प्रॉपर्टी बेच के अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। अनेक जगहों से बड़ा धन लाभ हो सकता है। जीवन में जिन योजनाओं की शुरुआत करेंगे उसमें विशेष उपलब्धि प्राप्त होगी। आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी सराहनीय होंगे। माता लक्ष्मी कृपा से वैवाहिक जीवन काफ़ी खुशनुमा रहेगा और सुखमय व्यतीत होगा। संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। साथ ही साथ आपको विशेष उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी, अनेक प्रकार की कामयाबी प्राप्त होगी। सत्रह मार्च से अब सब कुछ बदल जाएगा, राजाओं जैसी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। बता दें कि मिथुन राशि के जातकों बता दें कि इसमें आप विदेश की यात्राएँ करेंगे, विदेशी कंपनी से विशेष लाभ होगा। विदेश में कोई कार्य अगर आपका रुका हुआ था तो उस कार्यों में आपको विशेष उपलब्धि प्राप्त होगी। मिथुन राशि के जातकों इतना ही नहीं, जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला लेंगे वो उचित साबित होगा। आपके द्वारा लिया गया निर्णय काफ़ी सराहनीय होगा। जो भी कार्य करेंगे, जो भी आप यानी कि इसमें विशेष कामयाबी प्राप्त करेंगे वो बहुत ही लाभकारी रहने वाला है। माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको विशेष उन्नति और विशेष खुशियाँ प्राप्त होंगी। इसलिए तो कहा है कि मिथुन राशि के जातकों मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 17 मार्च से राजे से ज़िंदगी जीने का अवसर मिलने वाला है। बता दें कि इसमें पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा रहेगा। पढ़ा हुआ लिखा याद रहेगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। स्वास्थ्य को लेकर जो दिक्कतें थी अब माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से उत्तम सेहत का लाभ ले पाएँगे। साथ ही पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आपका फोकस बना रहेगा, पढ़ा हुआ लिखा याद रहेगा, शिक्षा में विशेष उपलब्धि प्राप्त होगी। बता दें कि कई प्रकार के धन लाभ के योग बनेंगे, धन के स्रोत नजर आएँगे। आप जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला लेंगे वो काफ़ी उचित साबित होगा। बता दें कि इसमें राजाओं जैसे सुख सुविधाएँ प्राप्त करेंगे, गाड़ी वाहन हर प्रकार की सुविधा सुविधा अपने घर में लाएँगे। साथ ही घर की जरूरत की चीज़ों की पूर्ति करेंगे। आप ऋण कर्जों से मुक्ति मिलेगी। पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार कारोबार चलता है तो विशेष लाभ होगा। बैंक के क्षेत्र से आपके लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं, जिससे आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। अनेक जगहों से बड़ा धन लाभ हो सकता है।
आप जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला लेंगे, वो मिथुन राशि के को काफ़ी उचित साबित होगा। बता दें कि आप इसमें कामयाबी के ऊंचाइयों पर रहेंगे, भाग्य आपका सातवें आसमान पर रहेगा, बंद किस्मत के ताले खुलेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से अब आप अपने घर में सुख सुविधा में वृद्धि करेंगे, संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं, संतान की चाहत पूरी होगी। साथ ही साथ इसमें लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ ढेर सारी मीठी मीठी बातें होंगी, खूबसूरत वक्त बिताने का मौका मिलेगा। और साथ ही इसमें आपके घर में जो अविवाहित जातक है, सिंगल है, उनके विवाह के शादी तय होंगे, रिश्ते आएंगे, घर में शुभ मंगल कार्य और धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है, कथा वार्ता हो सकती है। धार्मिक प्रवृत्ति इसमें आपके अंदर जबरदस्त रहेगी। इसमें धर्म कर्म के कार्यों में खर्च करते नजर आएंगे, लोगों के साथ मिलना बैठना, खुशियां बांटते नजर आएंगे। दोस्तों बता दें कि 17 मार्च का दिन बहुत अच्छा रहेगा, कई तरह के राजयोग और धनयोग का लाभ लेकर आएगा। इस दिन विशेष योग और दुर्लभ पर्व का महाशुभ संयोग बन रहा है, जिसके कारण मिथुन राशि के सत्रह मार्च से अब आपको अनेक प्रकार की सुख सुविधाएं प्राप्त होंगी। जीवन में चल रही परेशानियां आपकी खत्म होंगी, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा, संतान की कामयाबी तरक्की से मन काफी प्रसन्न रहेगा, जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। अब आप जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला लेंगे, वो काफ़ी उचित साबित होगा। प्रत्येक कार्य क्षेत्र में आपको उपलब्धियां प्राप्त होंगी। जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला लेंगे, वो काफ़ी अच्छा रहने वाला है। करियर में, बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण आपको लाभ मिलेगा। बिजनेस व्यापार में महत्वपूर्ण कोई डील फाइनल होगी। साथ ही सगे संबंधियों से रिश्ते काफ़ी मधुर होंगे, पड़ोसियों के साथ आपके मधुर संबंध होंगे। साथ ही रिश्तेदारों का मेल मिलाप बना के रखेंगे तो लाभ होगा। कोई फाइनेंशियल प्लानिंग करेंगे, इसमें बिजनेस व्यापार का विस्तार कर सकते हैं। लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, इनकम में वृद्धि होगी, धन के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। इसमें आपको अनेक जगहों से विशेष धन के लाभ की प्राप्ति होगी। इसीलिए तो कहा है कि मिथुन राशि के को मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि मिथुन राशि के को सत्रह मार्च राजा जैसी जिंदगी जीने का अवसर मिलने वाला है। तो दोस्तों कमेंट में लिखेगा जय माता दी। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।